मीरा भाईंदर के जाने माने पूंजीपतियों के खिलाफ मीरा भाईंदर पुलिस स्टेशन में धोखाधड़ी व जालसाजी का मामला दर्ज। जाली दस्तावेज बना सीनियर सिटीजन महिला की जमीन पर किया था कब्जा। प्राप्त जानकारी के अनुसार भाईंदर पूर्व की रहने वाली एक सीनियर सिटीजन महिला ज्योत्सना माऊराव पावस्कर द्वारा 6 अक्टूबर को मीरा रोड पुलिस स्टेशन में एक मामला दर्ज करवाया गया, जिसमें महिला ने मीरा रोड पुलिस को बताया कि नरेंद्र लालचंद्र मेहता और lallan tiwari ने कई और लोगों के साथ मिलकर उनके जमीन के जाली पेपर बनवा उनके साथ धोखाधड़ी की है। महिला ने अपनी साथ हुई इस धोखाधड़ी में नरेंद्र लालचंद मेहता और lallan tiwari का साथ देने वाले कई और लोगों के नाम भी बताए, जिनके नाम क्रमशः राहुल lallan tiwari, विनोद लालचंद मेहता और विजय बापू पवार है। इस फर्जी यापे में इन नामों सहित कई प्राइवेट लिमिटेड कंपनियों के नाम भी शामिल है, जिनके नाम क्रमशः Kamlesh Ambani seven eleven construction private limited, seven eleven hotel private limited company, Shri Rahul education society और मेंबर्स राहुल प्राइवेट लिमिटेड है। नरेंद्र लालचंद मेहता और lallan tiwari ने इन सभी के साथ मिलकर ज्योत्सना माऊराव के भूखंड के जाली दस्तावेज बना उनके साथ धोखाधड़ी व चार सौ बीसी की, जिसके बाद मामले को तुरंत संज्ञान में लेते हुए पुलिस ने महिला की शिकायत पर अधिनियम 1860 के तहत आईपीसी की धारा 34, धारा 417, धारा 420, धारा 465, धारा 468 और धारा 471 के तहत मामला दर्ज कर लिया है। विधायक रह चुके भाजपा नेता नरेंद्र लालचंद मेहता और मीरा भाईंदर के जाने माने शिक्षा व्यवसाय के टाइकून lallan tiwari के खिलाफ जमीन की इस धोखाधड़ी में FIR दर्ज होने को लेकर लोगों में मीरा रोड पुलिस आयुक्त सदानंद दाते के प्रति सम्मान और भी बढ़ गया है। लोगों में अब यह विश्वास जगता दिख रहा है कि मीरा भाईंदर आयुक्तालय के अधिकारी किसी भी धनाढ्य व्यक्ति या राजनेताओं के दबाव में न आकर अपनी ड्यूटी कायदे कानून के अनुसार निभा रहे हैं। FIR में नरेंद्र लालचंद मेहता के भाई विनोद मेहता और lallan tiwari के बेटे राहुल तिवारी सहित 10 और नामों का उल्लेख किया गया है। अब देखना ये होगा कि इन रसूखदार लोगों पर मामला दर्ज कर जनता का दिल जीतने में मीरा भाईंदर पुलिस आयुक्त सदानंद दाते ने कामयाबी तो हासिल कर ली, पर सवाल यहाँ पर यह उठता है कि इस मामले में गिरफ्तारी कब तक होगी, क्योंकि FIR तो लखीमपुर खीरी कांड में बीजेपी के नेता देश के गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा के बेटे के खिलाफ भी दर्ज हुई है, परंतु गिरफ्तारी अब तक नहीं हुई है। जहां विपक्षी नेताओं को बिना किसी गुनाह के तुरंत हिरासत में ले लिया जाता है, वहीं दूसरी ओर सत्ता पक्षधर नेताओं व उनके रिश्तेदारों पर आपराधिक मामला दर्ज होने के बावजूद भी ना ही उन्हें पूछताछ के लिए हिरासत में लिया जाता है और ना ही उन्हें गिरफ्तार किया जाता है। यानी छुट्टा बैल होने का भरपूर मौका किसी पेशे में मिलता है तो पेशा राजनीति का ही प्रतीत होता है। वाह रे हमारे शासनकर्ता, वाह रे हमारा प्रशासन। मैं पूछती हूँ, आखिर कब तक, आखिर कब तक खादी का गुलाम बनी रहेगी खाकी?
Mirror Of Truth से शिवानी दुबे की रिपोर्ट। ऐसी ही और नई खबरें देखने के लिए बने रहें हमारे साथ और सब्सक्राइब करें Mirror Of Truth. वीडियो पसंद आने पर लाइक, कमेंट, शेयर करना ना भूलें।